नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूँ भूपेन सिंह। प्रोफेसर मेलकानिया, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
आज हम खास तौर पे उत्तराखंड के चारागाहों के बारे में बातचीत करेंगे। मेरा पहला सवाल ये है कि चारागाह हमारे जीवन में या मानव के जीवन में क्या भूमिका निभाते हैं?
मानव के जीवन में चारागाह का महत्व व्यापक है। ये मानव के पर्यावरण के उपयोगी है। मानव के पर्यावरण से जुड़े हुए जो वन हैं या वन से जो आवश्यकताएँ मानव को प्राप्त होती हैं, उनके लिए उपयोगी है। और जो भोजन हम उत्पन्न करते हैं, जिसको कि हम कृषि की संज्ञा देते हैं, कृषि के लिए चरागाहों की मुख्यतया उपयोगिता है। लेकिन अब चरागाहों की अगर आप बात करेंगे या सुनेंगे तो अक्सर लोग चारागाहों को सीमित कर देते हैं कि चारागाह, चारा का स्रोत है। केवल चारा का स्रोत ही चारागाह नहीं है। ये तीनों प्रकार से हमारे मानव को, मानव जीवन को प्रभावित करता है और पर्वतीय क्षेत्र में चरागाह की अधिक भूमिका है।
जी, आपने कहा कि चारागाह हमारी कृषि या हमारी खेती के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो थोड़ा सा ये साफ नहीं हो पा रहा है कि चारागाह और खेती दोनों में इनका क्या रिश्ता है, कैसे ये महत्वपूर्ण है खेती के लिए?
जी। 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 खेती में अगर आप देखें, पर्वतीय क्षेत्र का अगर विचार करें तो पर्वतीय क्षेत्र की कृषि अक्सर मानव जीवन वहाँ के पशुओं पर निर्भर करता है और पशुओं के पालन के लिए चारे की आवश्यकता होती है।
जी।
तो चारा हमें पर्वतीय क्षेत्र में मुख्यतया चरागाहों से मिलता है या जो खेतों की मेड़ पे घासनीज होती हैं, घास के जो लाइंस होती हैं उनसे मिलता है, या फिर हम वृक्षों से, जैसे भीमल का पेड़ है, कोयराल का पेड़ है, इससे हम चारा प्राप्त करते हैं। मैदानी क्षेत्र जैसे कि आप हल्द्वानी, पंतनगर, काशीपुर, इस तरीके के तराई या भाबर के क्षेत्र ले लें जहाँ पानी की उपयोगिता है, पानी उपलब्ध है और खेत भी समतल हैं, वहाँ पर किसान चारे को उत्पन्न भी करता है या कल्टीवेटेड फॉडर लगाता है। जैसे आप जाड़ों में देखते हैं बरसीम का उत्पादन होता है, गर्मियों में आप देखेंगे चरी लगाई जाती है जिसको ज्वार कहते हैं।
जी।
घास लगाने का प्रचलन अभी अक्सर नहीं है, केवल एक घास ही किसान अक्सर लगाता है जिसको नेपियर घास कहते हैं, और ये भी केवल मेड़ों पर ही लगाई जाती, खेत में नहीं लगाते हैं।
जी, आपने जैसा कि मैदानों मैदानी क्षेत्रों में किस तरह से चारा उत्पन्न किया जाता है, चारा पैदा किया जाता है, इसके बारे में बातचीत बात कही, तो मैं आपसे खास तौर पर अब ये जानना चाहता हूँ कि जैसे उत्तराखंड का जो पहाड़ी इलाका है वहाँ पर किस तरह के चारागाह हमें देखने को मिलते हैं या किस तरह से हम चारागाह को परिभाषित कर सकते हैं उत्तराखंड के पहाड़ी हिस्सों में, जैसे कि वहाँ पर बुग्याल हैं, जैसे कि वहाँ पर जंगल हैं और जिससे चारा हम वहाँ पूरा समाज वहाँ से चारा लेता है। थोड़ा इन पक्षों पर अगर आप बातचीत कर पाएंगे तो थोड़ा हमारे श्रोताओं को और ज़्यादा क्लैरिटी आएगी कि किस तरह से चारा पहाड़ों में परंपरागत तौर से भी और आजकल किस तरह से लिया जाता है।
जी। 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 जी जी। अगर परंपरागत दृष्टि से हम देखें तो गाँव में लोग क्या करते थे कि दो प्रकार की पद्धतियाँ थी। एक तो सामुदायिक स्तर पर जिसको कम्युनिटी लेवल पर कहते हैं और दूसरा व्यक्तिगत स्तर पर, निजी स्तर पर करते थे। तो निजी स्तर पर जो ज़मीन जहाँ ज़्यादा अन्न उपजता नहीं था, उस एरिया को छोड़ देते थे और वहाँ घास पैदा की जाती थी। खासकर बरसात के मौसम में ही घास होती है और उसको एक, उसके बाद काट लिया जाता था सितंबर, अक्टूबर के महीने में और सुखा करके हे के रूप में उसको जाड़ों में या गर्मियों में खिलाया जाता।
भूसा।
नहीं, भूसा नहीं, पूरा पूरा का पौधा।
जी। अच्छा अच्छा।
हाँ भूसा तो केवल बाली से संबंधित है और भूसा आपको अनाज वाली फ़सलों से मिलेगा।
हम्म। अच्छा अच्छा। जी। जी।
जो घास है, घास से भूसा नहीं, घास से पूरे का पूरा पौधा, उसमें तना भी है, पत्ती भी है, फूल भी है बीज भी है, उसको स्ट्रॉ जनरली कहा जाता है, उसको यूज़ करते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये एक पद्धति थी। और दूसरी पद्धति, आप अगर ऊंचाई के क्षेत्र को लें, जैसे कि मिलम ग्लेशियर का एरिया, पिंडारी ग्लेशियर का एरिया, जो आप बुग्याल की आप बात कर रहे थे, या घासनीज कहते हैं, या गढ़वाल के एरिया में पायर्स भी कहलाते हैं, ये प्राकृतिक चरागाहें हैं।
जहाँ बुग्याल होते हैं। जी।
वहाँ ये चरा चरागाह प्राकृतिक और परमानेंट इसलिए हैं कि वहाँ पे ऊंचाई होने की वजह से हवा का दबाव और हवा की तीव्रता बहुत होती है, ठंडा बहुत होता है, तो वृक्ष वहाँ सरवाइव नहीं कर पाते, तो केवल घास ही सरवाइव कर पाती है। तो ये परमानेंट ग्रासलैंड बन जाते हैं। और अगर नीचे की एरिया में देखेंगे, जैसे कि आप मध्य हिमालयी क्षेत्र में आ जाइए, हवालबाग अल्मोड़ा के एरिया में आ जाइए, या गोचर साइड में चले जाइए गढ़वाल में, तो वहाँ आप देखेंगे कि जब जंगलों को काटते हैं, आग लगाते हैं, तब घास उत्पन्न होती है। तो वहाँ पे अगर आप किसी घास के मैदान को बंद कर बंद कर दें, चराई न कराएँ, जलाएँ न जलाएँ नहीं, तो वहाँ झाड़ियों वृक्ष उग जाएँगे, तो परमानेंट ग्रासलैंड नहीं है। तो जो अल्पाइन ग्रासलैंड थे, जो ऊंचाई के ग्रासलैंड थे, उनकी विशेष महत्ता थी। उनमें मेडिसिनल प्लांट्स भी होते हैं, औषधि पौधे भी होते हैं, और बकरियाँ और भेड़ें उसमें चराई जाती थी और एक बहुत अच्छा एक बिजनेस था।
जी। हम्म हम्म। आज भी चराते हैं।
हाँ, आज भी चराते हैं, लेकिन अब ये कम हो गया क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में चाइना का वार हुआ, उसके बाद माइग्रेशन काफ़ी हुआ है और उन स्थानों पर अब चराई वाली दबाव काफ़ी कम हो गया है।
हम्म।
लेकिन चराई का दबाव बढ़ा है मध्य हिमालयी क्षेत्र में।
जी, मैं इसी बात से जुड़ी हुई एक बात आपसे जानना चाहता हूँ कि जैसे परंपरागत तौर पर जो मध्य हिमालय का जो क्षेत्र है जिसके बारे में आप बातचीत कर रहे हैं, वहाँ एक परंपरा इस तरह से रही है कि अपने जो पशु हैं और जो जानवर अपने हैं उनको लेकर के आप जंगलों में छोड़ देते हैं और उसके बाद शाम को जब गोधूली का या ट्वाइलाइट जो टाइम होता है उस वक्त पे वो लौट के वापस आती हैं, तो दिन भर वो चारा जंगलों में चुगने के लिए जानवर जाते हैं।
जी जी जी
तो इस ये जो चारागाह हैं इनको हम कैसे व्याख्यायित करेंगे?
जी हाँ। ये जो च, जो इन चरागों की आप बात कर रहे हैं, ये अब बहुत कम रह गए हैं। उसका कारण क्या हुआ है कि कोई भी जब विकास का कार्य होता है, चाहे वो स्कूल बनने की बात हो या सड़क बनने की बात हो या अस्पताल बनने की बात हो या गाँव में भी खेती की बात हो, तो सबसे पहले जो इसका जो प्रभाव पड़ता है वो चरागाह पर पड़ता है। तो चरागाह को ही स्कूल के लिए मार्क किया जाता है, चरागाह का क्षेत्र ही खेती के लिए मार्क कर देते हैं। तो चरागाह धीरे धीरे कम होते चले गए। अब जो चरागाह बचे भी हैं उनमें पौष्टिक चारे कम हैं, उसमें वीड्स हैं या जो चारे उपयोग जो न्यूट्रिटिव नहीं है, पोषक तत्व जिनमें कम है, इस तरीके के ज़्यादा हो गए हैं।
जी।
तो पहले जब एनिमल को छोड़ दिया जाता था, दूध निकाला उसके बाद उसको छोड़ देते थे।
हम्म हम्म।
और गांव में आपने देखा होगा एक बड़ी अच्छी पद्धति थी, गांव में कुछ लोग जिनका जिनका शरीर से कोई कमी थी, जैसे पाँव में कोई समस्या है या हाथ में समस्या है, उनको कोई रोजगार नहीं होता था, तो वो गांव भर के जानवरों को इकट्ठा करके चराते थे, ग्वाले बन जाते थे, उनका एक एम्प्लॉयमेंट भी चलता था।
हम्म हम्म। ग्वाले बन जाते थे। जी। जी।
तो अब ये इस तरीके का काम भी लोग करने को तैयार नहीं होते और चरागाह भी कम हो गए हैं।
जी।
तो इस परिस्थिति में पशु को नुकसान होता है, क्योंकि पशु जब चरागाह में चरने जाता है तो वो चारा खाने के अलावा उसका एक एक्सरसाइज भी होता है। इसको आप ऐसे समझिए जैसे कि विद्यार्थी को आप खूब पढ़ाएं, प्रैक्टिकल कराएं और उसको स्पोर्ट्स ना कराएं, या जिसको हम कहते हैं कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ ना कराएं।
हम्म। हम्म।
तो यही पशु के साथ होता था, जब वो चरागाह में जाता था तो वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी भी करता था और नेचुरल रिप्रोडक्शन भी वहाँ पर होती थी।
<laughs> जी, बहुत अच्छा। हाँ हाँ, सही बात।
तो अब अब क्या होता है कि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करना है, भूसा खिलाना है, तो इससे पशु के हेल्थ पे दुष्प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
और साथ ही साथ आप देखें कि पशु का जो वेस्ट मटेरियल है, जैसे गोबर या यूरिन है, उसको भी आप देखेंगे तो खाद बनाने में यूज करते हैं, जैसे गोबर की खाद या कंपोस्ट कहते हैं।
सही।
अब वो उस खाद में वो तत्व भी नहीं रहे, क्योंकि वो जो पहले जो खाद बनती थी, आपने देखा होगा किसान जो पशुशाला होती थी, जिसको छाना कहते हैं पहाड़ में, उसके हाँ हाँ उसके पास में एक गड्ढा बना के उसमें इकट्ठा करते थे, उसमें यूरिन भी जाती थी और उसमें घास वगैरह भी डाली जाती थी, तो उसमें सड़ता था, तो अच्छी पौष्टिक खाद बनती थी।
हम्म। छाना खरीक जो
अब आप देखेंगे जनरली स्ट्रॉ खिलाते हैं, भूसा खिलाते हैं, हल्द्वानी से पहाड़ों में भूसा जाता है, पहाड़ पहाड़ों में तो उतना भूसा हो नहीं पाता है, तो जब भूसा खिलाते हैं तो जो कंपोस्ट बन रहा है उसके बाद उसमें भी वो पोषक तत्व नहीं रह जाते हैं, क्योंकि यूरिन भी नहीं है उसमें, उसमें केवल गोबर है।
तो इसी से जुड़ा हुआ मेरा अगला सवाल है कि जो पूरे पहाड़ का इकोसिस्टम है और उसमें जो चारागाह हैं उनकी क्या भूमिका है।
जी जी जी। जी।
मैं इसको कुछ इस तरह से समझना चाह रहा हूँ आपसे कि चारागाहों चारागाहों के होने से आ, हमारा जो इकोसिस्टम है उसमें जैसे आपने बताया कि उसकी गोबर बनती है या जो जंगल में जाते हैं तो चारा खाते हैं, तो एक कहीं ना कहीं कुदरत के साथ हमारे पशुओं का रिश्ता है और पशुओं के साथ इंसान का रिश्ता है, तो एक पूरा इकोसिस्टम उसमें काम कर रहा होता है।
जी। जी।
तो कुदरती तौर पर चारागाहों की जो स्थिति है हम उसको कैसे देख सकते हैं अभी?
जी। जी। अब पशु की अगर भूमिका देखें पशु एक ऐसी मशीन है हमारे पूरे सिस्टम में जो कि उन चीज़ों को खा लेता है जिसको कि मानव नहीं खा पाता है या मानव के लिए उपयोगी नहीं, घास नहीं खाते हम लोग, गेहूँ खा लेते हैं, गेहूँ की घास नहीं खाते। तो उस घास को खा करके और विशेष तरीके का उसके अंदर एक पेट पेट होता है जिसको र्यूमन कहते हैं, जिसमें बैक्टीरिया माइक्रोब्स होते हैं और वो फाइबर को डिकम्पोज कर ले, डिग्रेड कर लेता है। तो उसकी वजह से वो जो घास खा, घास में ज़्यादातर फाइबर ही होता है, तो हेमीसेलुलोज सेलुलोज केमिकल इसको कहा जाता है। तो उनको पाचन करने की क्षमता केवल पशु में है। तो इसलिए पशु का जो रोल है बहुत बड़ा रोल है, केवल उसमें हल चलाने से ही संबंधित नहीं है या अनाज मारने से ही संबंधित नहीं है, वो एक कैटलिस्ट का रोल प्ले करता है, कन्वर्ट करता है और कन्वर्ट करके हमारे उपयोग में आने वाली चीज़ें देता है। जैसे दूध हमको मिल जाता है, मावा हमें मिल जाता है, तो अगर पशु नहीं रहे तो ये नहीं मिलेगा। लेकिन अब बात यह है कि पशु तो अगर है तो चारा भी चाहिए और चारागाह कम हो रहे हैं। पर्वतीय क्षेत्र में खेतों में तो चारा उत्पन्न हो नहीं पाता है, मेड़ों में करते हैं और वो भी अक्सर कर बरसात में ही ज़्यादातर चारा उत्पन्न होता है। जाड़ों में और गर्मियों में चारे की बहुत समस्या होती है। जाड़ों में अक्सर आप देखेंगे जो गेहूँ के खेतों में या जो तालाबों की ज़मीन होती है उसमें खरपतवार उगते हैं या दीवारों में जो खरपतवार होते हैं, किसान या महिलाएँ उसको इकट्ठा करके पशु को हरे चारे के रूप में खिलाती हैं। और उस या फिर चारे के पेड़, जैसे मैंने कहा कि तिमिल है, बेड़ू है या खड़िक है या मेहल है या भीमल है, इसके चारा पत्ती का उपयोग करते हैं। ये अल्टरनेटिव सोर्स है और ग्रीन फॉडर की प्रॉब्लम हो जाती है। तराई क्षेत्र में या भावर के क्षेत्र में ये समस्या नहीं आती। अब दूसरी बात यह है कि अब जब पशु तो हमें रखना ही है, अगर पर्वतीय खेती करनी है, वहाँ ट्रैक्टर से भी जोत नहीं हो सकती क्योंकि सीढ़ीदार खेत हैं, दूर दूर फैले हुए हैं, अलग अलग हिस्से में पड़े हुए हैं, तो बैल ही उसका साधन है। तो अब इससे क्या होता है कि जो चराई के लिए किसान क्या करता है कि पशु को जंगल में छोड़ देता है। जब जंगल में छोड़ता है तो जंगल में जो नए नए पौधे उगते हैं, जब सीडलिंग उगती हैं, वो ख़त्म हो जाती हैं, तो उससे जंगल में रिजनरेशन नहीं होता है।
जी, मैं इसी बात पे आना चाह रहा था अपने अगले सवाल में।
जी जी हम्म, हम्म।
जैसे कि आपने कहा कि पशुओं का हमारे सामाजिक जीवन में क्या रोल है, हमारे जैसे खेती में क्या रोल है, इसके बारे में आपने बताया कि एक ही बात थी। दूसरी बात मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि पशु किस तरह से, जिस तरह से वो जो कुदरती चारागाह हैं, अगर वो वहाँ जाएँगे तो वहाँ से चारा जिस तरह से वो चुगते हैं और जानवर और जंगल के बीच का जो रिश्ता है या जानवर या चरागाह के बीच का जो रिश्ता है, ये किस तरह से हमारे कुदरत में एक तरह से संतुलन बनाता है, हमारे इकोसिस्टम को एक तरह से बैलेंस कर, करता है। क्या इस बारे में आप कुछ?
जी हाँ, इको प्राकृतिक इकोसिस्टम की एक बड़ी खासियत यह है कि वहाँ हर चीज़ बैलेंस रूप में होती है।
जी।
और हर चीज़ एक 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 मात्रा में होती है, इसको हम ऑप्टिमम कहते हैं। वहाँ मैक्सिमम का कंसेप्ट नहीं है। और जो मानव का जो विकास है, मानव के विकास में मैक्सिमम का कंसेप्ट है। वहाँ उपयोगिता का कंसेप्ट है, यहाँ है एक्सप्लॉयटेशन का कंसेप्ट। तो ये एक्सप्लॉयटेशन और मैक्सिमाइजेशन की प्रोसेस होने की वजह से हम जो इकोसिस्टम है या प्रकृति है, उसको हम उसका बैलेंस को इधर उधर कर देते हैं, गड़बड़ा देते हैं। और प्रकृति में आप देखिए कि एक सिस्टम सिस्टम का एक कंपोनेंट जो बनाता है, जो उसके लिए वेस्ट है, वो दूसरे के लिए रिसोर्स का काम करता है।
बहुत
जैसे जैसे पौधे, हरे पौधे खाना बना लेते हैं तो खाना बनाते हैं तो उसमें से कुछ पौष्टिक तत्व वो भी खाते हैं, बीमारी में भी उनकी एनर्जी यूज़ होती है, लेकिन ज़्यादा फिर सरप्लस में जो होता है वो उसके लिए, उनके लिए वेस्ट है, तो वो कहाँ जाता है? वो पशु खा रहा है या मानव उसको खा रहा है। ऐसी जंगल में जो पशु है उनका जो वेस्ट है वो भी कहीं ना कहीं यूज़ हो रहा है।
बहुत इंटरेस्टिंग बात है।
हाँ, तो नेचर में कहीं भी वेस्टेज, वेस्ट जनरेट नहीं होता है नेचर के विकास में। और जो मानव जनित विकास है इसमें वेस्ट ही वेस्ट जनरेट होता है। आप देखते हैं पॉलीथीन की प्रॉब्लम, बॉटल्स की प्रॉब्लम, दुनिया भर की प्रॉब्लम्स इस तरीके की होती हैं।
हम्म।
तो नेचर में एक रिसाइकलिंग का कंसेप्ट है और कुछ भी वहाँ वेस्ट नहीं है। और नेचर में जो एक्सप्लॉइट करेगा तो वो खुद ही समाप्त होने लगता है। जैसे आपको मैं सांप और मेढक की बात बताता हूँ। अगर सांप ज़्यादा मेढक खा लेंगे तो मेढकों की संख्या कम हो जाएगी, तो सांप खुद ही धीरे धीरे समाप्त होने लगेंगे। ऐसे आप देखेंगे जब टाइगर, टाइगर्स का आपने सुना होगा कि इनका एक क्षेत्रीय विभाजन होता है, टेरिटरी कंसेप्ट उसको कहते हैं। अपने अपनी एरिया का हर शेर एक मालिक होता है। तो उस परिस्थिति में अगर दूसरा कोई शेर उस किसी दूसरे टाइगर के एरिया में चला जाए और वहाँ अगर हिरन भी होगा तो टाइगर उस हिरन पर अटैक नहीं करता है, वो दूसरे टाइगर शेर शेर पर अटैक करेगा, क्योंकि वो ये देखेगा कि ये हिरन को ये शेर न खा जाए, क्योंकि मेरा चारा भोजन कम हो जाएगा।
जी, लेकिन शेर चारा नहीं खाता है। जी।
तो प्रकृति का यह है कि बड़ा अच्छा सिस्टम है, वहाँ हर चीज़ एक का रिसोर्स है तो दूसरे दूसरे के लिए, एक का वेस्ट दूसरे के लिए रिसोर्स का काम करता है। तो ये इस फिलॉसफी पर सारी की सारी मैकेनिज्म होती है और पर्यावरण भी संतुलित रहता है। पर्यावरण क्या है, ये बेसिकली बायो प्रोडक्ट है, पशु का, पौधों का और मानव के इंटरेक्शन से ही पर्यावरण बनता है।
जी।
तो अब हमने अगर जंगल चारागाहों को समाप्त किया, चारागाहों की कमी हो गई, चारे की कमी हुई तो पशु क्षेत्र प्रभावित हुआ, खेती भी प्रभावित हो गई। जंगल में पशु जाने लगा तो जंगल में भी लॉस होने लगा, नई फसलें नहीं, नई चीज़ें, नई पौधे नहीं आए जंगल में तो रिजनरेशन नहीं हुआ, धीरे धीरे जंगल समाप्त हो जाएगा। या आप पहाड़ में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ आपने देखी होगी, बांज को चारे में यूज करते हैं, बांज कोई इंडस्ट्रियल ट्री नहीं है। विदेश ब्रिटिशर्स टाइम में भीमताल के एरिया में बांज की छाल से टैनिंग की जाती थी।
उसके बाद बांज का कोई भी इंडस्ट्रियल यूज़ नहीं है। बाकी जो जैसे चीड़ है, चीड़ का इंडस्ट्रियल यूज़ है, तो इंडस्ट्रियल एक्सप्लोइटेशन, जो बांज का एक्सप्लोइटेशन है ये बेसिकली डोमेस्टिक या लोकल नीड के लिए होता है, लकड़ी के लिए है या कोयले के लिए, और सबसे ज़्यादा ये चारे के लिए यूज़ होता है।
जी। आप आपसे जो एक बात मुझे समझ में आ रही कि पूरे पहाड़ में एक बड़ी बहस है कि जैसे यहाँ पे चीड़ के पेड़ लगातार बड़ी संख्या में उगाए जा रहे हैं, उनका प्लांटेशन भी किया जा रहा है, और जहाँ आप बता रहे हैं कि जिस तरह से जो हमारे बांज के जो पेड़ हैं वो चारे का भी काम करते हैं और कई बार वो आ, खाद का भी काम करते हैं और बहुत ही ईजीली जी पानी की मात्रा भी बढ़ाते हैं।
हम्म, जी जी हम्म, जी जी जी। और पानी की मात्रा भी बढ़ाते हैं।
तो ये जो डिबेट है बांज और चीड़ की, तो जो चारागाह के बारे में हम बात कर रहे हैं, चारे के बारे में बात कर रहे हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इस डिबेट को कैसे समझा जा सकता है?
जी। हाँ, ये आपका जो प्रश्न है काफ़ी रोचक है। प्रकृति में कोई चीज़ मैंने कहा ना कि वेस्ट नहीं होता। चीड़ की अपनी महत्ता है, बांज की अपनी महत्ता है। अगर बांज की जो महत्ता है वो सोशल ज़्यादा है, एनवायरनमेंटल ज़्यादा है, इंडस्ट्रियल कम है, ऑलमोस्ट नहीं के बराबर है। चीड़ की जो महत्ता है वो सोशल कम है, वो एनवायरनमेंटल भी कम है, वो इंडस्ट्रियल ज़्यादा है। चीड़ की लकड़ी आप मकान में लगाइए दीमक आ जाती है, तो टिम्बर के लिए अच्छा नहीं है। चीड़ की लकड़ी से आपने पता होगा कि पेपर बनाया जाता था, स्टार पेपर मिल सहारनपुर थी, पेपर में इसको यूज करते थे। और पहले जो चीड़ के पेड़ होते थे उनसे रेजिन नहीं निकाला जाता था, लीसा जिसे कहते हैं, जिससे हमें टिम्बर लेना है उसको उसकी ब्रांच तक नहीं काटते थे, तो उससे उसका खून उसी के अंदर रहता था, रेजिन वहीं रहने से वो वुड में अच्छी ड्यूरेबिलिटी रहती थी, वो अच्छा वुड होता था। लेकिन अब ये बात नहीं है, अब तो बिल्कुल पूरा हाँ हाँ जी जी
जी, जैसे कि आपने बताया कि जो बांज के जो फायदे हैं वो पर्यावरण के तौर पर भी, सामाजिक तौर पर भी, वो हर तरह से जो पर्वतीय क्षेत्र है उसके लिए बहुत उपयोगी है।
उसके लिए उपयुक्त है। जी जी
जबकि जो चीड़ है उसका औद्योगिक इस्तेमाल तो हो सकता है, लेकिन अगर पहाड़ के लोगों के लिए उसकी ज़रूरत की अगर बात की जाए तो उतना ज़्यादा उनके लिए वो उपयोगी नहीं है, है ना।
जी उपयोगी नहीं जी
तो ये एक जो डिबेट है वो मुझे लगता है कि उस तरह से भी हम उसको समझ सकते हैं।
हाँ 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 अब चीड़ चीड़ को जैसे आप ये कह सकते हैं कि जलाने में तो यूज होता है, लेकिन कभी आप कि, किसी घर में चीड़ की लकड़ी जल रही हो, उसके घर में घुसिएगा तो आपको काला ही काला नजर आएगा।
जी, और चारे के तौर पर भी चीड़ यूज नहीं कर सकते हैं।
नहीं कर सकते। और चीड़ सड़ चीड़ की पत्तियां सड़ती भी नहीं है बहुत आसानी से। आप जंग आजकल अभी गर्मी का मौसम शुरू हो गया है तो आग की घटनाएं शुरू हो जाएंगी, क्योंकि चीड़ का जो नीडल गिरती है, पिरूल जिसे कहते हैं, वो काफ़ी थिक कारपेट बना देता है, तो वो काफ़ी बर्निंग मटेरियल है, तो वो जलता है तो जंगल बर्बाद होते हैं।
हम्म।
और कुछ किसान उसको पर्पसफुली जलाते भी हैं। उसका कारण यह है कि जब उसकी ऊपर से एक मोटी लेयर बन जाती है तो नीचे से घास अंकुरित नहीं होती है, घास का बीज जर्मिनेट नहीं होता है, और उसमें डिकम्पोजिशन बहुत स्लो होता है।
तो इस मामले में खतरनाक है हिमालयी क्षेत्र के लिए।
हाँ, ये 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 हिमालय क्षेत्र के लिए इस सामाजिक दृष्टि से, पर्यावरण की दृष्टि से उपयोगी नहीं है। इसको रेगुलेटेड ही रखना चाहिए। हम लोग क्या कर रहे हैं कि रेगुलेट नहीं कर रहे। जैसे मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ कि आज से करीब लगभग पंद्रह साल पहले एक मोरेटोरियम लगाया गया वन विभाग से, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने मोरेटोरियम लगाया कि 1000 मीटर ऊंचाई से ऊपर के क्षेत्र में किसी भी हरे पेड़ को नहीं काटना है। तो उसमें चीड़ भी सम्मिलित है। तो आप जो कह रहे हैं कि चीड़ बहुत फैल गया है, इसके फैलने में इस फिलॉसफी ने भी काफ़ी योगदान दिया है। अब चीड़ फैलता कैसे है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। चीड़ का जब बीज से नया पौधा, जी जी जी,
एक, एक मैं बीच में आपको रोकना चाहूँगा कि क्या चीड़ हिमालय का कुदरती पौधा है, कुदरती पेड़ है, या ये बाद में कहीं से चीड़ यहाँ पे आया है? आप अपनी बात भी जारी रखिए और इसको थोड़ा क्लियर करते हुए आप।
हाँ जी हाँ जी हाँ, ये जो चीड़ यहाँ जो होता है तीन पत्ती वाला, इसको कहते हैं पाइनस लॉन्गिफोलिया, पहले कहते थे, अब रॉक्सबर्गाई कहते हैं। ये चीड़ केवल उत्तराखंड में ही होता है और कहीं नहीं होता है हिंदुस्तान में। बाकी सब चीड़ होते हैं, आप कश्मीर में देखिए अलग अलग चीड़ हैं।
और दुनिया में
दुनिया में भी इतना ये नहीं है जितना कि यहाँ है। इसका कारण यह है कि ये जो मिट्टी में जो क्वार्ट्ज होता है, ये क्वार्ट्जाइट लविंग होता है। जिस मिट्टी में क्वार्ट्ज होगा ये पत्थर पे भी उग जाएगा। अब इसकी हाँ, क्वार्ट्ज माने माइका जो चमकता है।
क्वार्ट्ज मतलब क्या? हमारे श्रोता तो
आप किसान के या एक सामान्य व्यक्ति के रूप में अगर सोचें, जो आप जाएँगे तो धूप में जो मिट्टी चमकती है वो क्वार्ट्ज है उसमें बेसिकली। तो क्वार्ट्ज ये क्वार्ट्ज इसको फैसिलिटेट करता है इसकी ग्रोथ को। अब इसको कुदरत ने बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ दी हुई है। ये जब पौधा बीज से बनता है तो इसमें रूट हेयर्स होते हैं। रूट में एक तो रूट है और रूट हेयर्स होते हैं, तो पूरा रूट पौधे में एब्जॉर्प्शन नहीं करता, अवशोषण में काम नहीं आता है। केवल जो रूट हेयर्स हैं, मूल मूल के जो बाल हैं, उन्हीं के द्वारा एब्जॉर्प्शन होता है। तो ये जो नई जब पौध बनती है तो उसमें रूट हेयर्स होते हैं, लेकिन जब ये बड़ा हो जाता है इसके रूट हेयर्स समाप्त हो जाते हैं। तो अब आपका प्रश्न हो सकता है कि ये जी, जी, जिए जीता कैसे है?
जी, हम हम जी हम मूल तौर पर चारागाहों के बारे में बात कर रहे थे।
हाँ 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 हाँ
उसके बाद हम थोड़ा सा हमने शिफ्ट किया और बांज और चीड़ के बारे में हमने बातचीत की कि इनमें से कौन सा पहाड़ के हिसाब से, चारे के हिसाब से ज़्यादा उपयोगी है।
हाँ जी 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 हाँ जी हाँ जी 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 जी
मैं अब अगला सवाल जो मेरा है, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आ, पहाड़ में इनके अलावा जंगलों में और कौन से ऐसे पेड़ पौधे हैं जो चारे का काम करते हैं, या सबसे बेहतरीन चारा अगर जंगल में देखें तो सबसे बेहतरीन चारा हम किसे कह सकते हैं?
जी हम्म जंगल में चारे की जहाँ तक बात करें तो ये न्यूट्रिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, पोषक तत्वों के आधार पर अगर देखा जाए तो बांज का जो चारा है, हरा चारा, वो भी उतना पौष्टिक नहीं है। उसका उसका कारण यह है कि इसमें जो प्रोटीन की मात्रा होती है, क्रूड प्रोटीन, उसके साथ ही साथ इसमें टेनिन्स भी होते हैं। तो टेनिन्स की उपलब्धता होने की वजह से जो प्रोटीन का जो पाचन है, डाइजेस्टिबिलिटी है, वो कम हो जाती है। तो बांज का चारा एक उपयोगी चारा नहीं है, लेकिन किसान के पास कोई ऑप्शन नहीं है और खासकर जाड़ों में, तो इसलिए बांज काट के खिलाता है। तो जंग, आप नेचर में देखेंगे जंगल के अंदर फॉडर के चारे के वृक्ष नहीं होते हैं।
हम्म।
ये या तो जंगल के फ्रिंजेज में होंगे, बाहर के एरिया में होंगे, और ज़्यादातर चारे के वृक्ष होते हैं खेतों में। आप तिमिल देखिए, आप कैराल देखिए, आप मेहल देखिए, आप बेड़ू देखिए।
तो हम ये कह सकते हैं कि जो सबसे बेहतरीन चारा है पहाड़ों में, वो जैसे तिमिल का पेड़ है, उसके जो पत्ते होते हैं वो होता है, या भीमल जो होता है
हाँ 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 जी हाँ हाँ। भीमल, भीमल का नंबर वन है। भीमल में टेनिन्स होते ही नहीं है, बाईस परसेंट उसकी डाइजेस्टिबिलिटी है, तो टोटल प्रोटीन एनिमल को मिल जाता है भीमल से।
भीमल से। लेकिन भीमल का इस्तेमाल क्या इंसान भी कर सकता है कभी?
भीमल का इंसान इस्तेमाल इसका करता है, ट्रेडिशनली होता है दो तरीके से। एक तो इसका यूज होता है जब इसके स्टिक्स को सड़ा लेते हैं तो रेशा निकाल लेते हैं, रेशा से रोप्स बनाते हैं और जो लकड़ी बच जाती है उसको जलाने में यूज करते हैं, टॉर्च वुड का काम करता है।
हम्म।
पहाड़ों में पहले जब लकड़ियाँ गीली होती थी तो या तो रेजिन वाली लकड़ी से जलाते हैं जिसको छिलका कहते हैं, टॉर्च वुड हुआ, या फिर विमल के लकड़ी छिट्टे कहते हैं उनको, उससे जलाते थे।
हम्म हम्म।
तो इसमें ये होता है, इसका फ्रूट इडेबल नहीं है।
एडिबल नहीं।
हाँ, फ्रूट इडेबल नहीं है। इसकी लकड़ी जलाने में जो इसका वुड है उसकी बेसिक प्रॉब्लम ये है कि ये थोड़ा धुआँ करता है, तो इसलिए इसको गांव वाले क्या करते हैं, विंटर में इसको अगीठियों में बाहर जला करके अंदर ले आते हैं, जो ये आग अच्छी देता है, लेकिन थोड़ा धुआं करने की वजह से इसको बाहर जलाते हैं। इसकी मेन महत्ता चारे की है, उसके बाद रेशे की है और उसके बाद टिम्बर की है, इसकी सॉफ्ट वुड की है।
हम्म।
तो ये इसकी महत्ता है। तो आप तो जनरली आप देखें किसान कभी चारे के पेड़ों को लगाता नहीं है, चारे के पेड़ों को बचाता है। जहां भी उसको चारे का पेड़ मिलेगा उसको बचाएगा।
बहुत अच्छा।
किसी भी किसान को आपने चारे का पेड़ लगाते नहीं देखा होगा, वो बचाता है उनको। और ये चारे के पेड़ अपने आप उग जाते हैं। इसका मेन कारण क्या होता है कि इनके जो बीज होते हैं उनको चिड़िया खाती हैं, वो चिड़िया के लिए फूड का काम करता है और वो उनके एलिमेंट्री कैनाल से होके बाहर पास हो जाता है। जैसे हम लोग अमरूद खाते हैं तो अमरूद का बीज बाहर आ जाता है अल्टीमेटली, वो डिके नहीं करता है और उससे उसका जर्मिनेशन फास्ट होता है, क्योंकि इनका सीड कोट हार्ड होता है। जैसे आप गुलर टाइप की तिमिल जो है गुलर प्रजाति का पौधा है, है?
जैसे आपने भीमल की क्वालिटीज बताई, उसके क्या क्या गुण हैं, थोड़ा सा ये भी बताइए कि जो तिमल है, तिमिल के क्या क्या गुण हैं, और
जी जी हाँ हाँ तिमिल तिमिल हाँ तिमिल भी बड़ा अच्छा पौधा है।
उसको तो इंसान भी उसका फल खाता है।
हाँ बहुत बहुत अच्छा। उसके खासकर आप देखेंगे तिमिल की कल्चरल वैल्यू है जो कि भीमल की नहीं है।
जी।
आप जैसे श्राद्ध होते हैं या भंडारा होता है तो कोई पत्तल नहीं बनते थे पहले, बाजार से कोई पत्तल नहीं आता था, तिमले के पत्ते तोड़ लिए जाते थे, बढ़िया पत्तल पूड़े सब बनाए जाते थे, तो वो धार्मिक कार्यों में यूज होता था। कल्चरल वैल्यू तिमिल की है जो भीमल से डिफरेंट है, है?
बहुत अच्छा। आपने जो मैं बात शुरुआत में ही मैं कर रहा था कि इसकी कल्चरल वैल्यू जो चारागाहों की या चारों की,
जी हाँ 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 जी हाँ हाँ। दूस, दूसरा एक इम्पोर्टेंट और इसमें है, जो तिमिल का जो फ्रूट है इसका दो तरीके से यूज़ होता है। इसके जब पका नहीं होता उससे पहले हरी अवस्था में छोटा जब हो, इसका रायता बनता है और सब्ज़ी भी बनती है। और इसका जो रायता है इसको हम अंग्रेज़ी में डायूरेटिक वर्ड यूज़ करते हैं।
मैंने खाया नहीं आज तक।
ये पाचकता का मैंने खाया है, मैं बनाता भी हूँ।
जी जी बहुत अच्छा जी।
और इसको बनाने का बड़ा इंटरेस्टिंग तरीका है कि इसमें जो खाल होती है इसकी बाहर से मोटी होती है, तो इसको जब उबालते हैं कुकर में कभी ना उबालिए, पतीली में उबालते हैं, थोड़ा गैस ज़्यादा लगेगी, उसमें पानी में थोड़ी राख डालनी पड़ती है, उससे सॉफ्टनिंग हो जाती है। राख में पोटास होता है तो सॉफ्टनिंग हो जाती है। उसके बाद हाथ से मसल लीजिए, तैयार हो, सिलबट्टे में पीस लीजिए और उसके रायता बना लीजिए।
हम्म हम्म।
ये पेट की पाचक शक्ति बढ़ाता है। यही रोल क्वेराल का भी है, क्वेराल भी पाचक, लेकिन हाँ, क्वेराल में जो अनओपन्ड फ्लावर बड है, जो, जो फूल की कलियाँ हैं जो खिली नहीं है अभी, उनको तोड़ा जाता है और उनसे रायता बनाया जाता है, वो भी बड़ा पाचकता को बढ़ाता है।
हम्म हम्म। क्वेराल के बारे में थोड़ा और बताइए। हम्म।
तिमिल की सब्जी भी बनती है और जब तिमिल पक जाता है तो उसको गुलर के रूप में फ्रूट्स खाते भी हैं लोग। लेकिन पकी स्टेज में तिमिल, तिमिल भी दो तरीके का है, एक जो पकने में टेस्टी होता है, एक में टेस्टी नहीं होता, बीज ज़्यादा होता है, तो उसको लोग प्रेफर नहीं करते।
हम्म। ये जानवर किस तरह से इस्तेमाल करते हैं इसको?
जानवर इसको फॉडर के रूप में यूज करता है, लेकिन ये एनिमल के लिए एक उसके टेस्ट का नहीं, प्रिफर्ड फॉडर नहीं है। जैसे आप उस किसी जानवर को अगर भीमल दें और तिमिल दें तो वो भीमल पे टूट पड़ेगा, भीमल का एक एक पत्ता चाट जाएगा, तिमिल को छोड़ देगा। तिमिल को आप ट्रेडिशनली आप देखेंगे तो तिमिल होता था, खड़िक होता था, इस तरीके के चारे किसान जो हार्डी एनिमल है या जो लैक्टेटिंग फ़ेज़ में नहीं है, दूध देने की अवस्था में नहीं, उनको देते थे, बैलों को देते थे, या जो दुधारू गाय नहीं है उनको देते थे। लेकिन दूध वाली जो गाय होगी उसको हमेशा भीमल खिलाएँगे।
जी।
हाँ
अब मैं आपसे अंतिम एक सवाल करना चाहता हूँ कि जैसे आपने जो हमारे चारा जिनसे हम पैदा करते हैं, जो पेड़ पौधे हैं, उनके बारे में हमें बताया और उनकी सांस्कृतिक जो वैल्यू है, जो कल्चरल वैल्यू है, उसके बारे में भी आपने बात की।
जी,
तो आपको भी याद होगा कि जैसे उत्तराखंड के अगर फोक कल्चर को हम अगर देखें तो उसमें बहुत सारे हमारे जो फोक म्यूज़िक है या फोक का सॉन्ग्स हैं, वो कहीं ना कहीं हमारे चारागाहों से भी निकल के आते हैं।
हाँ हाँ, बेड़ूपा को बारह मासा है जैसे।
जैसे मुझे याद आता है जी, बेड़ू पाको बारहमासा हो गया, और जैसे दूसरा मुझे याद आता है कि काटना काटना पली ऊँचा चौमासी को बना, अगर याद आ रहा है कुछ इस तरह के, और जो हमारे सांस्कृतिक जीवन में जो उनका जो लिंक है, जो ऑर्गेनिक लिंक है सांस्कृतिक जीवन के साथ, कुछ ऐसे किस्से या आपने अपने रिसर्च के दौरान इन इलाकों में देखे हो कुछ ऐसे आप हमें शेयर कर सकते हैं हमारे श्रोताओं के साथ।
जी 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 जी। जैसे कांस को आप देखिए, कांस भी घास है, कांस चरा चा, चारे के लिए उपयोगी नहीं है। कांस को ज़्यादातर हिरन खाते जंगल में।
कांस क्या होता है वो?
कांस ये आपको वैसे आप देखेंगे जैसे श्राद्धों में जिसका यूज़ करते हैं, श्राद्ध में इसका कुशा, कुशा जिसे कहते हैं, कुशा कांस एक ही चीज़ है, उसकी धार्मिक प्रॉपर्टी ज़्यादा है। तो ये ये भी एक कल्चरल डायमेंशन को ऐड करता है। और इसकी खासियत है इसकी जड़ें बहुत गहरी होती हैं।
म्यूजिक से रिलेटेड कुछ बताइए।
म्यूजिक से रिलेटेड बांस के बांसुरी बनती है, बांस फॉडर भी है।
गा, गाना।
हाँ बाँस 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 बड़ा अच्छा फॉडर है, लेकिन बाँस हर जगह उपलब्ध नहीं।
जैसे कोई और गीत याद आ रहे हैं आपको, जैसे बेड़ू पाको हो गया, काटना काटना पली ऊँचा, और च...
जी हाँ। नहीं, कुछ ये हुड़की बॉल में भी कुछ गाने होते हैं, मुझे एग्जैक्टली वो रिकॉल नहीं कर पा रहा।
अच्छा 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 अच्छा। जी जी, कोई बात नहीं, तो नेक्स्ट टाइम जब हम बात
हाँ। एक वो था पारा भीड़ा घसारी करके ऐसे कुछ एक।
हाँ, पारो भीड़ा कोछे घसियारी वारी आजा काफल खाजा।
हाँ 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 एक हाँ हाँ।
बहुत अच्छा, आपसे बातचीत करके हमें बहुत अच्छा लगा और जितना भी आपने बातचीत हमें की उत्तराखंड के चारा चारागाहों के बारे में, उसके जो डिफरेंट डायमेंशंस हैं, उसके जो विभिन्न आयाम हैं, उनसे आपने हमें परिचित करवाया।
जी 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 जी।
इसके लिए आपका प्रोफेसर मेलकानिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे बड़ा अच्छा लगा। मेरा आपसे एक निवेदन होगा कि जो चारे से संबंधित वैज्ञानिक हैं उनको ये बताएँ कि वो केवल चारे को फॉडर के रूप में न देखें, ग्रासलैंड की केवल फॉडर के रूप में न देखें, उसको टोटलिटी में देखें, सांस्कृतिक पहलू के रूप में भी देखा जाए तो उससे क्या होगा कि किसान लोग चारे चरागाहों को, चारे को लगाने में अपनी रुचि मेंटेन रखेंगे, आगे बढ़ाएँगे।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद।